Movie के शुरू में हमें बताया जाता है कि 300 साल पहले एक वर्ल्ड वॉर हुई थी जिसमें पूरी दुनिया ही तबाह हो गई थी। वहाँ हम एक स्पेसशिप दिखाई जाती है जहाँ पर एक नया दुनिया बसा हुआ था। उस स्पेसशिप में रहने वाले लोग अपना कचरा नीचे ज़मीन पर डंप करते थे। फिर एक दिन एक डॉक्टर को उस कचरे में से एक रोबोट मिलता है और यह कोई मामूली रोबोट नहीं था। वो एक ऐसा रोबोट था जिसकी आधी बॉडी तो इंसान की होती है मगर बाकी बॉडी मशीन होती है। तो वो डॉक्टर उस रोबोट को उठाकर अपने घर ले आता है। अब वो उस रोबोट को ठीक करने लगता और उसे नई बॉडी भी देता है। अगले दिन जब वो रोबोट सोकर उठती है तो नई बॉडी पाने पर वह बहुत खुश होती है। और फिर वो रोबोट डॉक्टर से पूछती है कि मैं कौन हूँ, मैं यहाँ कैसे और कहाँ से आई हूँ, क्योंकि डॉक्टर को भी पता नहीं होता है कि वह कहाँ से आई है। तो डॉक्टर उसे कुछ भी नहीं बताता है, पर डॉक्टर उसे बताता है कि तुम मुझे गार्बेज से मिली थी और तुम्हारी आधी बॉडी खराब हो गई थी मगर तुम्हारा दिमाग एक्टिवेट था, इसलिए मैंने तुम्हारी बॉडी को रिपेयर किया, यानी कि मैंने एक नई बॉडी तुम्हारे साथ जोड़ दी। ये बोलने के बाद डॉक्टर उसे सिटी दिखाने ले जाता है। रोबोट सिटी को देखकर बेहद खुश हो जाती है और जब वो स्पेसशिप को देखती है तो वह डॉक्टर से पूछती है कि ये क्या चीज़ है, जहां डॉक्टर उसे बताता है कि वर्ल्ड वॉर के बाद यही एक आखिरी सिटी बच गया है और इसका नाम स्काई सिटी है। वो ये भी बोलता है कि स्काई सिटी में ज़िंदगी बहुत अच्छी है और सभी वहां पर जाना चाहता है, मगर वहां पर सिर्फ अमीर लोग ही रहते हैं और हम जैसे गरीब लोग इस दुनिया में रहते हैं। और फिर डॉक्टर ने उसे एक नाम भी दिया और उससे कहता है कि आज से तुम्हारा नाम Alita है। Alita अपना यह नाम सुनकर बहुत खुश हो गई थी और फिर डॉक्टर Alita को यह भी बताता है कि ज़मीन पर रहने वाले सारे इंसान स्काई सिटी के लिए ही काम करते हैं, क्योंकि स्काई सिटी में बहुत सारे फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज और तो और खेत भी हैं। उसके बाद Alita एक लड़के से मिलता है जिसका नाम ह्यूगो होता है। अब ह्यूगो Alita की बॉडी को देख के वो उसकी बहुत तारीफ भी करता है, क्योंकि उसके पास एक रोबोट की बॉडी थी जो कि बहुत पावरफुल भी थी। फिर ह्यूगो और Alita अच्छे दोस्त भी बन जाते हैं। अब उसी रात को सिटी में एक लड़की का खून हो जाता है। एक्चुअली उस सिटी में एक सीरियल किलर था जो लड़कियों की मर्डर करता था और फिर उनकी बॉडी के पार्ट्स को बेचता था। उसी रात Alita डॉक्टर को कहीं बाहर से घर वापस आते हुए दिखती है और उनके हाथों पर खून लगा हुआ है, जो देखकर वह सोचती है कि सिटी में जो मर्डर हो रहे थे वह खूनी और कोई नहीं बल्कि डॉक्टर ही है। नेक्स्ट डे डॉक्टर से मिलने उसकी बीवी आती है और उन दोनों सेपरेट हो गए थे। वहाँ हमें यह पता चलता है कि जो बॉडी डॉक्टर ने Alita को लगाई थी वो एक्चुअली उनकी बेटी की बॉडी थी। उन्होंने उसकी बॉडी Alita को दिया था क्योंकि उनकी बेटी मर चुकी थी। उसके बाद ह्यूगो Alita को गेम खेलने के लिए ले जाता है। Alita वो गेम बहुत अच्छे से खेल रही थी तो सभी इम्प्रेस हो जाते हैं और वह गेम जीत भी जाती है। उसके बाद ह्यूगो Alita को उसके फेवरेट प्लेस पर लेकर गया जहां से पूरा सिटी नजर आता है और वहां से स्काई सिटी भी बहुत करीब से नजर आ रही थी। वहां पर एक बहुत बड़ा पाइप भी होता है। ह्यूगो बताता है कि स्काई सिटी से ज़मीन तक सारा सामान इसी पाइप के जरिए ही आता है और मैं स्काई सिटी में जाने के लिए बहुत हार्ड वर्क कर रहा हूँ और तुम देखना मैं एक दिन वहाँ जाके ही रहूँगा।
अब Alita पूछती है कि स्काई सिटी दिखने में कैसी है। जवाब में हुयोगो बताता है कि डॉक्टर ने तो तुम्हें गार्बेज में से उठाया था और वह गार्बेज स्काई सिटी का ही था, इसका मतलब यह है कि तुम स्काई सिटी से ही आई हो। मगर Alita को इस बारे में कुछ भी याद नहीं था और वह अपना सारा पास्ट भूल चुकी थी। एक्चुअली उसकी मेमोरी लॉस हो गई थी। अब अगले दिन डॉक्टर घर से बाहर जा रहा होता है और Alita भी उनका पीछा करती है और यहाँ पर Alita को पता चलता है कि डॉक्टर कोई कातिल नहीं है, बल्कि वो एक वारियर हंटर है। वारियर हंटर वो होते हैं जो किलर्स को मारते हैं और फिर उन किलर्स के बॉडी को फैक्ट्री में ले जाया जाता है, जिसके लिए उन्हें पैसे मिलते हैं। Alita डॉक्टर से बात कर रही थी कि तभी वहाँ किलर्स आ जाते हैं। उनमें से एक को Alita बड़ी बहादुरी से मारती है। फिर और एक लड़की किलर भी वहाँ आती है और उसे भी Alita मारने में कामयाब हो जाती है और तीसरा किलर डर से भागने के लिए मजबूर हो जाता है। अब वे किलर्स के सर को लेके फैक्ट्री जाते हैं जहां पर उन्हें सर के बदले में पैसे मिलते हैं, जिसके बाद डॉक्टर Alita को अपनी वारियर हंटर बनने की वजह बताता है। एक टाइम था जब मैं, मेरी बेटी और मेरी वाइफ मिलकर रहा करते थे और फिर एक दिन हमने एक रोबोट बनाया और वो रोबोट हमारे घर में आकर हमारे बेटी को ही उठाकर ले गया था। इस इंसिडेंट के बाद डॉक्टर को उस रोबोट पर बहुत गुस्सा आया और रोबोट को तोड़ दिया और तब से डॉक्टर एक वारियर हंटर बन गया। अब हमें एक आदमी को दिखाया जाता है जिसका नाम वेक्टर होता है और वो सिटी में होने वाली रेस गेम का ओनर था। और वेक्टर के साथ हम डॉक्टर के वाइफ को भी देखते हैं। यहाँ हमें ये पता चलता है कि डॉक्टर की वाइफ वेक्टर के साथ मिली हुई है। वेक्टर ने उन्हें प्रॉमिस किया था कि वो उसे स्काई सिटी भेज देगा, इसलिए वो वेक्टर के लिए काम करती है। अब हम उसी रोबोट को देखते हैं जो रात को Alita से बच के भागा था। वो रोबोट वेक्टर के पास जाता है और उसे बताता है कि मेरी ऐसी हालत Alita ने किया है। जहां पर वेक्टर उससे कहता है कि तुम एक बच्ची से पिट कर आ गए। जवाब में रोबोट कहता है कि वो कोई बच्ची नहीं है, बल्कि वो बहुत स्ट्रोंग है। अब वेक्टर उस रोबोट को कहता है कि अब तुम्हारा काम यह है कि तुम्हें Alita को मारकर मेरे पास लेकर आना है। अब हम देखते हैं कि हुयगो Alita को वही रेस गेम देखने के लिए लेकर जाता है। वह Alita को बताता है कि जो इस गेम में विनर होता है उसे स्काई सिटी भेज दिया जाता है। फिर हुयगो Alita को एक शिप दिखाने के लिए लेके जाता है। वह कहता है कि यह शिप 300 साल पुराना है, ये दुश्मनों का शिप था। अब Alita जब उस शिप को देखती है तो वह शिप उसे बहुत अट्रैक्ट करता है। तभी Alita पानी में कूदकर उस शिप में जाती है। वहाँ Alita को एक एडवांस्ड बॉडी मिलती है। वो उस बॉडी को लेकर डॉक्टर के पास आ जाती है। वो डॉक्टर को कहती है कि इस बॉडी को मेरी बॉडी से रिप्लेस कर दीजिए, मगर डॉक्टर ऐसा करने से मना कर देता है। डॉक्टर बताते हैं कि ये बॉडी बहुत पावरफुल है क्योंकि इसमें बहुत सारे वेपन्स भी लगे हुए हैं।
और अगर ये बॉडी तुम पे फिट करूंगा तो तुम बहुत खतरनाक बन जाओगी, इतनी खतरनाक के लोगों को मार दोगी और सिटी को भी डिस्ट्रॉय कर दोगी। अब ये सब सुनकर Alita को बहुत गुस्सा आ जाती है और फिर वो फैक्ट्री में चली जाती है। वहां जाकर Alita भी वॉरियर हंटर बन जाती है। अब वो हुयगो के साथ एक क्लब जाती है जहां पर सिटी के सारे हंटर्स बैठे हुए थे, जहां पर वो सब लोगों को वेक्टर के रोबोट को मारने के लिए उकसाती है। वो बोलती है कि यही वो किलर है जो सिटी के सारी लड़कियों को मार रहा है और दूसरे लोगों को भी मार रहा है। तभी वहाँ के एक हंटर Alita का बहुत मजाक बनाता है। वो कहता है कि तुम्हारी साइज तो इतनी छोटी है, तो फिर तुम किसी को कैसे मरोगे और आखिर तुम वॉरियर हंटर कैसे बन गई। अब Alita उसका मुकाबला करती है और उसे बुरी तरह से धो देती है, एक ही लात से वो दूर जाकर गिर जाता है। यह सब देखकर सारे हंटर्स बहुत हैरान रह जाते हैं कि तभी वहां पर वेक्टर का रोबोट आ जाता है जो अब साइज में बहुत बड़ा हो चुका था, क्योंकि डॉक्टर की वाइफ ने उसे अपग्रेड कर दिया था। आते ही वह रोबोट Alita पर अटैक कर देता है और जवाब में Alita भी उस पर अटैक कर देती है। अब वो रोबोट जॉन बचाने के लिए एक अंडरग्राउंड जगह पर आ जाता है और Alita उसका पीछा करते हुए वहां भी जाती है और वहां पर दोनों के बीच बहुत फाइट होती है, मगर आखिर में वह रोबोट Alita को मार डालता है और उसकी बॉडी की टुकड़े टुकड़े कर देता है। मगर तभी वहां पर डॉक्टर और हुयगो आ जाते हैं। वे उस रोबोट का मुकाबला करते हैं और उसे बहुत मारते हैं और फिर उसे जला देते हैं। अब अपनी जान बचाने के लिए वह रोबोट वहां से भाग जाता है। यहाँ पर डॉक्टर Alita की बॉडी को घर ले आते हैं। अब क्योंकि Alita की बॉडी पूरी तरह डिस्ट्रॉय हो गई थी तो डॉक्टर के पास Alita के शिप से लाए हुए बॉडी उस पर लगाने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं होता। यहाँ पर सुबह Alita अपनी नई बॉडी पाके बहुत ज़्यादा खुश होती है, क्योंकि नई बॉडी बहुत पावरफुल और वेपन्स वाली भी थी और तो और उस बॉडी से आग भी निकाल सकते हैं। अब अगले दिन Alita हुयगो से मिलने जाती है उसे अपनी नई बॉडी दिखाने के लिए। यहाँ हुयगो Alita की नई बॉडी देखकर बहुत खुश हो जाता है। यहाँ पर ह्यूगो Alita को बताता है कि मैं स्काई सिटी जाना चाहता हूँ जितना जल्दी हो सके, मगर वहाँ पर जाने के लिए हर इंसान को कुछ पॉइंट्स चाहिए होते हैं और यह पॉइंट्स या तो किसी को मार कर लिया जा सकता है या फिर उस रेस गेम को जीत कर लिया जा सकते हैं। यहाँ Alita हुयगो को अपना दिल निकाल कर देती है और कहती है, ये लो मेरी दिल, ये कोई मामूली दिल नहीं है, इससे कई दिनों तक इलेक्ट्रिक मिल सकता है और तुम इसे बेच देना, इसके बदले में तुम्हें कुछ पॉइंट्स मिलेंगे और फिर तुम स्काई सिटी चले जाना। मगर हुयगो Alita की दिल लेने से मना कर देता है। वो कहता है कि तुम्हें इसकी बहुत ज़रूरत है और तुम्हें रेस में पार्टिसिपेट करना चाहिए, मुझे लगता है कि तुम रेस जीत सकती हो और फिर हम दोनों ही स्काई सिटी जा सकते हैं। ये सुन के Alita एग्री हो जाती है क्योंकि वो हुयगो को पसंद करती थी। इसके बाद हम वेक्टर को देखते हैं जो कुछ किलर्स और हंटर्स Alita को मारने के लिए हायर करता है।
वो कहता है कि अगर तुमने रेस में Alita को मार डाला तो मैं तुम सबको फाइव मिलियन पॉइंट्स दूंगा, जो काफ़ी है स्काई सिटी जाने के लिए। अब हम उसी हंटर को देखते हैं जिसे क्लब में Alita ने मारा था और वो Alita से अपना बदला लेना चाहता था और वह एक आदमी को मारकर सारा इल्ज़ाम हुयगो पर लगा देता है। अब क्योंकि हुयगो पर किसी को मारने का इल्ज़ाम था इसलिए अब वह किलर बन गया था। अब यहाँ हम देखते हैं Alita ने रेस में पार्टिसिपेट कर लिया था और रेस स्टार्ट होते ही रेस में जितने भी किलर्स होते हैं वह सारे Alita के पीछे पर जाते हैं और वो Alita पर अटैक कर देते हैं, मगर Alita भी किसी से कम नहीं थी। वो सबका मुकाबला करते हुए एक एक करके सबको मारती रहती हैं। अब यहाँ Alita के पास हुयगो की कॉल आती है जो उसे बताता है कि मेरे पीछे वो हंटर पर गया है और वो मुझे जान से मारना चाहता है। अब Alita हुयगो को बचाने के लिए रेस छोड़ के चली जाती है। फिर Alita हंटर के पास पहुंचकर उसे बहुत बुरी तरह मारती है। यहाँ वो देखती है कि पूरे सिटी में दिखाया जा रहा है कि हुयगो एक किलर बन गया है और उसे पर इनाम भी था, यानी जो भी उसे ढूंढेगा उसे थर्टी थाउजेंड पॉइंट्स मिलेंगे। तभी हुयगो को मारने के लिए वहाँ पर सिटी के पुलिस आ जाते हैं, क्योंकि सबका ये मानना था कि हुयगो एक किलर है और उसे मरना जरूरी है। इसलिए सभी Alita को कहते हैं कि वह हुयगो को मार डाले, मगर Alita हुयगो को नहीं मारती के तभी वो हंटर एक तलवार से हुयगो को मार डालता है। अब यहाँ पर हुयगो देखते ही देखते मर जाता है और तभी वहाँ पर डॉक्टर की वाइफ आ जाती है। वो Alita को कहती हैं कि तुम हुयगो का सर काट लो, क्योंकि हम इसकी सर के साथ एक बॉडी लगाकर इसको रोबोटिक बना देंगे। डॉक्टर की वाइफ अब बदल चुकी थी, वह अच्छी हो गई थी और वो ऐसा इसलिए करना चाहती थी ताकि ह्यूगो दोबारा से जिंदा हो जाए। अब यहाँ पर Alita हुयगो का सर काटकर सबको दिखाने के लिए ले जाती है और फिर वो हुयगो की सर को डॉक्टर के पास लेकर जाती है, जहाँ पर डॉक्टर हुयगो की सर के साथ एक दूसरी बॉडी लगा देते हैं, इसलिए हुयगो दोबारा जिंदा हो जाता है। अब डॉक्टर Alita को बताता है कि वेक्टर सबके साथ फ्रॉड करता है। वह सबको ये कहकर धोखा देता है कि मैं पैसे देकर तुम सबको स्काई सिटी भेज दूंगा, जबकि कोई इंसान पैसों के जरिए वहां नहीं जा सकता और हर कोई स्काई सिटी जा भी नहीं सकता। सिर्फ वही लोग वहां पर जाके रह सकते हैं जो वहां पर पैदा हुआ है और इस दुनिया से सिर्फ वही लोग स्काई सिटी में जा सकते हैं जो उस रेस के विनर होंगे, इसके अलावा कोई भी नहीं जा सकता। डॉक्टर Alita को यह भी बताता है कि वो और उसकी वाइफ स्काई सिटी में ही पैदा हुए थे और वो यहाँ पर अपनी बेटी की इलाज करवाने आए थे और तब से वो यहीं पर ही फंस गए। अब ये सब सुनकर Alita को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो वेक्टर को मारने के लिए चली जाती हैं। वहाँ से Alita सीधा फैक्ट्री जाती है और वहाँ पर वेक्टर की सारी रोबोट Alita पर अटैक कर देते हैं, मगर Alita के पास अब एक ऐसी बॉडी थी जो बहुत पावरफुल थी, इसलिए Alita बड़ी आसानी से सभी रोबोट को मार रही थी। अब सभी रोबोट को डिस्ट्रॉय करने के बाद अब Alita जाती है वेक्टर को मारने के लिए, मगर तभी वहां पर वही पहले वाला रोबोट आ जाता है।
जो Alita पर अटैक कर देता है, जिससे Alita इंजूर हो जाती है और नीचे गिर जाती है। तभी Alita को अपनी पास्ट याद आने लगती है, यानी उसकी मेमोरी वापस आ रही थी। Alita देखती है कि वो एक फाइटर थी और Alita उस वर्ल्ड वॉर में फाइट कर रही होती है जो आज से करीब 300 साल पहले हुई थी। मगर उस वॉर में उसकी सारे साथी मारे गए और Alita की पूरी बॉडी को डिस्ट्रॉय करके उस गार्बेज में फेंक दिया। अब यहाँ पर Alita को सब कुछ याद आ जाता है कि ये सब कुछ स्काई सिटी के मालिक कर रहा है और उसी ने ही Alita के सारे साथियों को भी मारा था। यहाँ पर Alita को याद आ जाता है कि उसकी मिशन तो ये है कि वो स्काई सिटी के मालिक को जान से मार डाले। अब Alita बहुत इमोशनल हो जाती है क्योंकि उसने अपने सारे साथियों को खो दिया था और उसे बहुत गुस्सा भी आता है कि तभी वो robot Alita पर अटैक कर देता है। Alita अपनी तलवार की मदद से उस robot की दो टुकड़े कर देती है और फिर Alita उस तलवार को वेक्टर के आर पार कर देती है और वहां पर वेक्टर की भी मौत हो जाती है। अब यहाँ Alita को डॉक्टर का फ़ोन आता है जो उसे बताते हैं कि हुयगो पाइप्स पर चढ़ के स्काई सिटी की तरफ जा रहा है। अब Alita भी उसका पीछा करते हुए ऊपर जाती है और उससे कहती है कि तुम्हें स्काई सिटी जाने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि ऊपर कुछ भी नहीं है, हम दोनों इसी दुनिया में साथ रहकर जिंदगी गुजार देंगे। तब Alita की बातें सुनकर हुयगो मान जाता है, मगर ऊपर से स्काई सिटी का मालिक ये सब देख रहा होता है और तभी वो उन लोगों पर अपना एक हथियार छोड़ देता है। उस हथियार से हुयगो की बॉडी कटकर अलग अलग होकर बिखर जाते हैं कि तभी Alita हुयगो का हाथ पकड़ लेती है, मगर हुयगो उसके हाथ से सुट के नीचे गिर जाता है। अब Alita काफ़ी दुखी हो जाती है और डिसाइड करती है कि वो स्काई सिटी जाके वहाँ के मालिक को मार डालेगी। अब हम देखते हैं कि Alita वो रेस भी जीत जाती है और ऊपर स्काई सिटी की तरफ अपनी तलवार दिखाती और कहती है कि मैं आ रही हूँ तुम्हें मारने के लिए। और ये Movie यही ख़त्म हो जाती है। Thank you for watching. Please subscribe.